हाई पेरेंट्स वेलकम टू किट्स लर्निंग नेस्ट आशा करती हूं कि आप सब ठीक हो और स्पस्थ हो आज का मेरा टॉपिक है अवेरनेस पर ये चीज मुझे भी पता नहीं थी इस पर मैंने उतना कॉंसेंट्रेट नहीं किया जब समायरा के मैडम ने ऑनलाइन पेरेंट इस टीचर मीट में जब कुछ पॉइंट्स हमसे डिसकर्स किये पेरेंट्स से तो मुझे पता चला कि बच्चा इन ऑनलाइन स्कूल्स के वज़े से उन्हें कितनी सारी डिसाइडवांटेज हो रही हैं अभी लॉगड़ॉन होके हो गए हैं टू यह तो मोस्ली यह टू यह इस टीचर में एफेक्ट होने वाले किट्स कौन से हैं जिन्होंने अपनी स्कूलिंग शुरू की थी ट्वेंटी ट्वेंटी वन में और वी कन आलसो कंसिडर दा किट्स हू जॉइन टूजन नाइटीन बट एट लीस्ट यह बच्चों को यह तूजन नाइटीन में जो एटुव्वाइमेंट क्या होता है तब एसे में सडली वन फाइंड डे करोना तो जाएगा और स्कूल रिओपन होएंगे तो बच्चों को स्कूल जाना पड़ेगा जी पीपीवन पीपीटु के बच्चों के लिए parental guidance is important. एक parent को साथ में बैठना होता है, जब अब बच्चा अपना class लेता है. ये parental guidance इतना dependent हो जा रहा है, कि बच्चे बीना parent के कुछ कर नहीं पा रहे हैं. For example, ये चीज मैंने समायरा पे भी observe की है, जब teacher, ये काली हैं कि इंग्लिश बुक निकालो मैं ये होमवक करो हम पेरिंस क्या करते हैं हम लोग को पूरे जैने हम बच्चों को बनाएंगे self independent LKG में हर चीज नया था बच्चे को online schooling क्या है चीजें क्या थी उनको पता ने थी तो हमने starting में उन्हें help कर दिया लेकिन अभी आप बच्चे को खुद से करिए ऐसे करने के लिए बच्चे के लिए private space बनाईए एक छोटा सा table और chair दी दीजिए जहां पर उनके सारे stationary books handy रखे मैंने एक simple सा वीडियो बनाया है आप देख सकते हो with minimum spend हम कैसे बच्चों के लिए private space बना सकते हैं ऐसे space बनाने से बच्चे focus रहेंगे उनका distraction नहीं होगा वह एक जगा बैठ कर ही concentration से अपनी online classing लेंगे और parents की requirement कब होगी parents की requirement तो mandatory है LKG UKG kids के लिए तो आप से side में रहिए कुछ technical difficulty आए तो आप involve होईए अब यह बच्चा बड़ा हो रहा है और आज कल के बच्चे बहुत स्माटे वो कुछ से ही technology समझते हैं खुछ से ही mute, unmute भी कर ले रहे बस आप देखिए कि बच्चा class सुन रहा है focused है या नहीं बस ये चीज़ आप दियान रही है बाखी के दुसरे चीज़ों पर आप involve मत होईए जब teacher बोल रही है कि आज का homework निकालो और करो आप बच्चे को खुद से करने दीजे आप देखिए अगर आप बच्चे सो पूछोगे कि आज का homework निकाल करो वो नहीं निकाल पाएंगे उनको papers के से पलट आते हैं वो भी समझ में नहीं आ रहा है अगर school में होते वो बात अलग थी वो सिखते सिखते भी time two months, three months school में रहते रहते उनको समझ में आ जाता था कि हाँ class में आये हैं हमको book खोलना है अभी पढ़ना है erase ऐसे करना होता है sharpener, sharpening ऐसे करना होता है लेकिन अभी हम बच्चों को देखेंगे तो erase भी हम करके दे देते है sharpening भी हम ही कर देते है pencil हाथ में हम थमा देते है ये page की class work, homework भी हम निकाल के दे देते है तो बच्चों को हम बनाएंगे self independent and ready for school self independent and ready for school माने बच्चा खुच से ही अपने चीजे करेगा ताकि अब कल को वो school जाएंगे तो वो खुच से ही ये सब चीजें करेंगे उनके लिए एक bag बना दीजिए bag में उनके books डाल दीजिए और जो भी required चीजें हैं वो खुच से search करेंगे खुच से निकालेंगे उनको time दीजिए ये सब सीखने से ही वो school के लिए ready रहेंगे अभी दूसरा है कि parents के do's and don'ts ये चीजें काफी parents में observe हुआ है जहांपे parents बच्चों को बहुत ज़्यादा प्रेशराइस कर दे रहे हैं क्योंकि और लों को पता चल रहा है कि class में वो सारे बच्चों के साथ बैठके perform कैसे कर रहे हैं अगर बच्चा स्कूल जाते थे तो हमें उतना पता नहीं चलता था कि बच्चे दूसरे बच्चों के competition में कैसे कर रहे हैं अभी मैं समायरा की बात लेती हूँ वो बहुत अच्छे से लिखती है जो भी teacher बोलते है वो खुद से अच्छे से good pace of speed वो लिखती है लेकिन comparatively with 2-3 kids वो थोड़ा slow जाती है अगर वो स्कूल में होती तो मुझे पता नहीं चलता कि समायरा comparatively with the 2-3 kids थोड़ा slow pace में जा रही है अभी जबी वो घर में रहेगी online class के त्रू मुझे पता चल रहा है कि उसका थोड़ा speed writing में slow है तो हम बच्चों को pressurize नहीं करेंगे कि हाँ उसका हो गया तुमारा अभी तक क्यों नहीं हो ऐसे मत करिये अगर बच्चा बहुत ही slow कर रहा है ABCD लिखने के लिए 20 minute लगा दे रहा है वो problematic है अगर बच्चा दूसरे बच्चों के मुकाबले में 1 minute 30 second कम कर रहा है तो उसे pressurize मत करिये कि देखो उसका हो गया तुमारा क्यों नहीं हुआ हाँ ऐसे बच्चों को हम pressurize कर देते हैं वो irritate से हो जाते है कि हर चीज में mom सर पे बैठकर मुझसे बोलते रहती है कि ये करो वो करो ये चीज करना avoid करिये और दूसरी चीज जबी भी बच्चे की कोई test होती है या किसी तरह की वो competition में participate कर रहा है या कुछ भी हो जहां पे it is kind of a test जहां पे वो उसका individual assessment होता है उसमें आप prompt मरना करें जैसे कि अभी बच्चों के UKG Kids के शुरू हो गये है cat, at, mad, bad words at words, odd words, cvc words जब बच्चे का test होता है क्लास में आप पीछे से prompt ना करें कि ये लिखो जब टीचर उनसे कुछ question कर रही है teacher और student का interaction होने दीजिए parent बीच ये teacher के बीच में parent मत आईए बच्चे को teacher से ही बात करने दीजिए teacher को eye contact देकर बात करने दीजिए वो ऐसे करेंगे तो वो school के लिए ready होंगे अगर हम हर चीज में उनको prompt करके उनकी help कर देंगे न वो spoon feeding जैसी हो जाएगी बच्चा जब school जाएगा तो उसे बहुत दिक्कत हो जाएगी और वो parent को दूढ़ना शुरू कर देंगे कि where is my mother मैं कुछ क्यों नहीं कर पा रहा तो ये चीज करना कम करिये prompt मत करिये किसी भी चीज के लिए student और teacher interaction होने दीजिए ना कि parent बीच में आके parent के help के तुरू बच्चा कुछ करे एक और point थोड़े बच्चे screen में देखके teacher से direct eye contact करके बात नहीं कर पा रहे तो आप क्या करोगे कि उनको practice दीजिए mirror में mirror के साम में खड़के खुच से बात करने की practice दीजिए या जबी भी वो किसी से video call में बात कर रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं eye contact करके बात करने दीजिए अगर बच्चा eye contact करके बात करेगा तो वो good speaker बनेगा लोगों को देख के बात करना confident talk करेंगे अगर बच्चे को वो confident lack करेगा ना तो वो कुछ बोलना चाहेगा लेकिन वो low confidence के वज़े से बच्चे बोल नहीं पाते हैं ये काफी बच्चों में observe किया गया है तो ये चीज आप ध्यान रखिए कि बच्चे को कुछ भी है कुछ भी बोलना है तो direct teacher को देख कर eye contact करके बात करने के लिए encourage करिए साथी साथ हम ये एक और चीज भी कर सकते हैं हम school related कुछ videos बच्चों को दिखाएंगे कि ये school है classroom ऐसा होता है जब schools open होंगे आपका environment ऐसा होगा आपको जो online में teacher होती है वो real में आया जाएंगे आपके सारे friends real में आएंगे आप उनसे बात कर सकते हो ऐसे simple से चीज़े बच्चों से discuss करिए आजकल स्कूल में भी बच्चों को अलफ कर रहे हैं बट with precautions आप अगर चाहें तो बच्चों को लेकर जाईए उनका class दिखाईए कि ये ऐसा है school ऐसे होता है so that schools reopen होंगे तो बच्चा suddenly homesick ना हो जाए कि अब मुझे नहीं जाना है वो online से ही करूँगा मैं school तो ऐसी चीज़ें आप उनको daily समझाते रहे हैं कि आप school reopen होगा ना तो तुम्हें जाना होगा तुमको classic activity लेनी होगी teacher आपके साम में होगी blackboard पे teacher आपको समझाएंगे आपको benches में बैठना होगा आपका एक lunch time होगा तो ऐसी चीज़ें आप daily बात करते रहे हैं बच्चों को कि school जब open होगा तो आपको school जाना है कही ना कही उनको लगेगा कि हाँ this is for time जब school शुरू होगा I have to go to school और यह बहुत young kids है young kids mostly first in start school जाने के लिए बहुत रोते हैं लेकिन अभी ऐसा हो गया है कि इनका LKG भी lockdown में हो रहा है UKG भी lockdown में हो रहा है अगर first में school जाएंगे तो रोने लगे कि हमें नहीं जाना है तब तक बच्चे हो जाएंगे 5 और 6 years के अगर 5 और 6 year का kid कह रहा है school नहीं जाना है तो वो बहुत problematic हो जाएंगा 3 years के जब हम उनको LKG में दालते हैं 3-3 एना half years के तब तो वो बहुत ही बहुत ही बहुत ही छोटे होते हैं तो वो normal है वो बच्चा बोल रहा है कि school नहीं जाना है school environment will be like this एक और बात जब class में teacher कुछ online class में समझा रहे हैं अगर बच्चे को कुछ समझ में नहीं आ रहा है आप कुछ से teacher मत बनिया आप खड़कर उसे पहले समझाए मत कि ये add add मिलके add बनता है फिर तुम पहले curl sound लगा तो बनेगा cat let the child listen to teacher first उसको teacher को सुनने दो उसके बाद class होने के बाद हम अराम से बैठके उनको समझा सकते हैं कि आप ये online activity में जब sorry online class में जब teacher कुछ बोल रहे हैं कि हम आगे से आके बच्चों को ना समझे let the child listen to teacher always let the child listen to teacher क्यों आगे चलके बच्चों को school जाना है उनको school में teacher के through ही चीज़े समझनी हैं और सिखनी है school जब बच्चे जाएंगे तब हमारा interaction minimum हो जाएगा हम ज़स्ट चेक करेंगे कि हाँ school के activity हुई है school में इसने क्या किया है और जो भी homework related stuffs होंगे वो घर पे हम करवाएंगे तो आप ज़स्ट जब online classes होते हैं student teacher interaction होने दीजिए बच्चे को student के true ही बच्चे को teacher के true ही समझने देत आप बीच में मत समझाएए जब activity जब online class हो जाएगी तब बच्चा free होगा उसके study time पे उनको आप समझाएए अगर उसको concept पे grip नहीं आया है तो अब सबसे concerning वाली thing English talking अगर बच्चा school जाता था तो वो teacher से student से क्योंकि school environment होता है strictly English talking तो इधर से उधर से थोड़े चीज़े पकड़ कर वो खुद से English बात करना अब तक शुरू कर चुका होता था लेकिन अभी दो साह से online classes हो रही है घर में हो रही है minimum interaction है with teacher minimum interaction है with friends who are studying in the same class सिर्फ वो लोग अपना laptop या tab mobile खोल कर बैठते है teacher से interaction भी नहीं हो पाती इतने सारे बच्चे होते हैं उत्ते छोटे से screen में teacher किस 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 पर ध्यान दे तो इसमें गलती किसी की भी नहीं है तो हम क्या करेंगे हम घर पे बच्चों से जबी भी हम बात करेंगे mother tongue में नहीं English में talk करने की कोशिश कीजिए simple simple sentences बच्चों से बात करिए like can you grab a glass of water can you go to toilet by yourself or can you sleep can you put on the TV walk here, talk there करते रहिए और उनको भी English में respond करने के लिए कहिए चोटे चोटे स्टोरी बुक्स लाकर पढ़िए उनके साथ ऐसे करने से उनको English pronunciation भी सीधे से समझ में आए कि वो हलके हलके करके English में बात करना भी सीख लेंगे, जो कि online classes के तुरू कुछ नहीं हो रहा है तो बच्चा लाक कर रहा है English talking में विच इस वेरी कंसर्निंग टू अल्मोस्ट एवरी पेरेंट की बच्चा इंग्लिश बात नहीं कर रहा है बच्चा इंग्लिश बात नहीं कर रहा है स्कूल जाते थे तो अब तक UKG का kid almost 50-60% with grammatical error इंग्लिश में बात करना सीख जाता था लेकिन अभी responsibility है main parents पे कि हम बच्चों को कैसे mold करेंगे अब जब schools open नहीं है घर ही एक school बन गया है बच्चों के लिए तो हम make sure करेंगे कि बच्चा self independent रहेगा और ready to school रहेगा जबी भी schools open होंगे focus रहेंगे अपने classes पे जबी भी classes होते हैं बच्चों को minimum pressurize करते हुए उनका online classes हम उन्हें अराम से करने देंगे और basic से चीजे simple simple sentences English में उनसे हम बात करेंगे ऐसे करते हुए हम बच्चों को ready for school करेंगे जबी भी school reopen होंगे अगर पसंद आया है तो please thumbs up दीजे like करिये share करिये and please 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 subscribe करिये kids learning nest को thank you so much